हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। EMRS से नया रिक्रूटमेंट जारी किया गया है 15 अक्टूबर 2024 को। हालांकि टीचिंग की पोस्ट नहीं है, लेकिन कोई भी वैकेंसी आती है, एडवर्टीजमेंट जैसे ही जारी होता है आप लोगों को सूचित किया जाता है। हो सकता है कोई कैंडिडेट यहाँ आवेदन कर सकते हैं। सैलरी काफ़ी अच्छी है, 60,000 पर मंथ सैलरी रहेगी। और एक और पोस्ट है जिसमें 80,000 पर मंथ सैलरी है। अप्लाई जो है किसी भी राज्य के कैंडिडेट कर सकते हैं, कोई फीस नहीं देनी है। एज की यदि हम बात करें तो एज 45 ईयर तक के कैंडिडेट यहाँ आवेदन कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो पोस्ट का नाम है कंसल्टेंट की पोस्ट है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि टीचिंग की पोस्ट नहीं है, तो इसमें जो है नंबर ऑफ वैकेंसी एक है और सैलरी इसमें 60,000 पर मंथ है। क्वालिफिकेशन इसमें क्या चाहिए तो पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपकी एजुकेशन में हो, सोशल साइंस में हो, ह्यूमैनिटीज़ में हो, पब्लिक पॉलिसी में हो, सोशियोलॉजी में या फिर एनी अदर रिलेटेड डिसिप्लिन में, तो आप आवेदन कर सकते हैं। नॉलेज जिन्होंने बीएड किया है तो ये नॉलेज तो आपकी आ, बिल्कुल आपके पास होगी। Pedagogy, teaching and research method, school assessment, academic curriculum design and curriculum development, ठीक है। इसके साथ में जो है यहाँ पर अनुभव भी जो है मांग रहे हैं और अनुभव जो है गवर्नमेंट सेक्टर का रिसोर्स पर्सन का आपके पास होना चाहिए 2 साल का, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। रिसोर्स पर्सन की वैकेंसी जिस भी राज्य की डिस्ट्रिक्ट वाइज जारी होती है आप लोगों को बिल्कुल बता दी जाती है, ठीक है। अगर किसी के पास जो है रिसोर्स पर्सन का 2 साल का अनुभव है, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री इनमें आपके पास है, तो 60,000 पर मंथ जो है सैलरी आपकी यहाँ पर रहेगी। एक और पोस्ट है और ये पोस्ट सीनियर कंसल्टेंट की है एक पोस्ट, इसमें भी जो है qualification post graduate degree education में, सोशल साइंस में, ह्यूमैनिटीज़ में, पब्लिक पॉलिसी में, सोशियोलॉजी में कहा गया है और नॉलेज वही मांगी गई है। पैडागोजी की होनी चाहिए, पैडागो टीचिंग की होनी चाहिए, रिसर्च मेथड की, स्कूल असेसमेंट की, अकेडमिक करिकुलम डिज़ाइन की और करिकुलम डेवलपमेंट की, ठीक है। इसमें जो है क्योंकि सीनियर पद है ये कंसल्टेंट का, तो इसमें सैलरी भी अधिक है और एक्सपीरियंस भी अधिक मांग रहे हैं। 80,000 पर मंथ सैलरी इसमें है और इसमें 7 साल का अनुभव जो है रिसोर्स पर्सन के तौर पर ही काम किया हो आपने किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में, ठीक है। एज लिमिट इसमें 45 ईयर है एज लिमिट, और अपर एज लिमिट जो है यहाँ पर 45 ईयर है। 40 ईयर मैंने थंबनेल में लिख दिया है, बाकी 45 ईयर है, आप इसे ध्यान में रखें। तो जो भी कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक हैं, बस इतनी ही जो है वैकेंसी थी। मुझे लगता है कि अगर कोई भी कैंडिडेट जिन्होंने रिसोर्स पर्सन का 2 साल का अनुभव है या 7 साल का अनुभव है, अगर आवेदन कर सकते हैं तो करिएगा। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन जो है वो ज़रूरी नहीं है, ठीक है। 29 अक्टूबर 2024 तक जो है आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म भेज सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म इसी के नीचे दिया हुआ है, ये एड्रेस रहेगा, एनवलप के ऊपर आप ये एड्रेस लिखेंगे और एक लाइन लिखेंगे application for the engagement as consultant या सीनियर कंसल्टेंट, ठीक है। अपने जो है जो भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में लगा देंगे। नीचे आप देखेंगे तो एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिल जाएगा इसी के नीचे, ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ठीक है। इसे डाउनलोड करना है, प्रिंट निकालना है, फिल करके और भेज देना है। हाँ, एक और चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट, टेनर ऑफ अपॉइंटमेंट, तो ये जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर वैकेंसी है और केवल एक साल के लिए ही जो है ये वैकेंसी इसमें जारी की गई है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आपकी क्वालिफिकेशन है, यहाँ पर आवेदन यदि कर सकते हैं तो करिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएँ, यहाँ पर नोटिफिकेशन नीचे न्यू आपको नज़र आ रहा है, इसमें अदर पर क्लिक करना है। अदर पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए invitation of application for the appointment as consultant academic in N E S T S, ठीक है। 15 अक्टूबर 2024 स्टार्ट डे है और एंड डे जो है लास्ट डेट 29 अक्टूबर 2024। नोटिफिकेशन की पीडीएफ फाइल यहाँ पर है, यहीं पर एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिल जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.